सो, सबसे पहले हम स्टार्ट करने वाले हैं इस स्टोरेज बॉक्स से जो मैंने मंगवाया है अमेज़ोन से। Hello and welcome back to my channel, I am Shalni Maheshwari और इस वीडियो में मैं बताने वाली हूँ कि मैंने तीन ऐसी चीज़ें मंगाई थी जो बहुत इंपॉर्टेंट होती है, जो स्टोरेज के लिए हमें बहुत यूज़फुल होती है। मैंने पहली बार ऐसी कोई चीज़ घर के लिए मंगवाई है तो I thought क्यों ना मैं आप लोगों के साथ भी ये शेयर करूँ। तो सबसे पहली चीज़ है ये ये है एक Foldable Storage बॉक्सेस जो कि चार के पैक में मुझे मिले थे, जो मैंने ऑर्डर करे थे अमेज़ोन से। तो पहला बॉक्स था वो, उसके बाद है ये दूसरा बॉक्स जिसमें I guess socks वगैरह आप रख सकते हैं, स्टोरेज कर सकते हैं अपने सॉक्स वगैरह को, जो कि मेरे घर में तो बहुत ही मेसीली तरीके से अभी बिखरे पड़े हैं। और उसके बाद है ये, इसमें आप अपनी अंडरवेयर, अंडीज़ वगैरह रख सकते हैं, स्टोरेज कर सकते हैं, या एनीथिंग यार, बच्चों के बच्चों के अंडरवेयर वगैरह कुछ भी इसमें रख सकते हैं। इसके अलावा ये, इसमें भी आप कुछ भी रख सकते हैं। आपकी ऐसी ब्रास जो जो पैडेड नहीं होती है, नॉर्मल ब्रास वगैरह भी इसमें आप रख सकते हैं। तो ये बहुत ही यूज़फुल मुझे लगे ये चारों, और इसकी कॉस्टिंग थी five ninety nine rupees. I know it's little expensive but मुझे ये काफ़ी यूज़फुल लगे कि हमें ऑर्गेनाइज़ ज़रूर करना चाहिए अपने कपड़ों को, Undergarments को। सबसे पहले मैं रख रही हूँ इसमें अपने अंडरवेयर्स, और ताकि वो एकदम ऑर्गेनाइज तरीके से रह सके। तो मेरे पास ज़्यादा तो नहीं है, इतने ही है जितने। तो ऐसे आप रख सकते हैं अपनी अलमारी में और आराम से अपने जो भी इस तरीके की चीज़ें होती है ना, जब हमें समझ नहीं आता कि हम किसी बास्केट में ऐसे डम करके रख लेते हैं, लेकिन एक्चुअली में उसे इस तरीके से रखा जाता है। ये मैंने काफ़ी लेट ऑब्ज़र्व किया। सो, मैं सबसे पहले इसमें रखने वाली हूँ अपनी अंडरवेयर्स। ये जो मैं अपने आप अच्छे से ऑर्गेनाइज़ करके रखती हूँ, एक्चुअली ऑर्गेनाइज़ करने से बहुत सही लगता है आपकी अलमीरा, आपकी कबर्ड, जहाँ पर भी आप रखते हैं हर चीज़ मिल जाती है। और इससे पहले मैंने इस बास्केट में इसी तरीके से डाल दी थी, इसमें मैं अपने कुछ ट्यूब टॉप्स भी डालूंगी। सो, इसके बाद देखिए मैंने सारा ये लगा लिया है, काफ़ी सही। यहाँ इस वाले में मैं रखने वाली हूँ अपनी ब्रास, जो भी मेरी पैडेड ब्रा वगैरह है वो मैं इसमें ही लगाऊंगी, क्योंकि ये इसी के लिए है मुझे लगता है। और देखिए कितने अच्छे से इसने सब कुछ एकदम ढंग से मैं देख सकती हूँ पूरी कि कौन सी मेरी ब्रा कहाँ पर है। तो ये लाइक पैडेड ब्रास वगैरह के लिए आप रख सकते हो। उसके बाद है ये वाला, तो इसमें इसकी जो चेन थी वो ख़राब थी, तो लेकिन मुझे इतना कोई फ़र्क नहीं पड़ा, मैंने इसको रिटर्न नहीं करवाया है, इंस्टेड मैंने इसको यूज़ ही कर लिया, क्योंकि कई बारी क्या होता है कि रिटर्न कराने के बाद भी गलती आ जाए। और इसमें ना इतना चेन का काम है भी नहीं, मतलब अगर चेन नहीं भी काम कर रही तो हम इसी तरीके से रख सकते हैं। तो मैंने इसे रिटर्न नहीं करवाया है गाइस। तो ये मुझे लगा फाइव नाइन्टी नाइन रुपीज़ में बिट एक्सपेंसिव, बट फिर भी बहुत काम का है। और उसके बाद है ये, जो कि ये फोर्थ organiser. तो इसमें मैंने डाले सॉक्स। पहले मैं ट्राई करी थी बड़े सॉक्स डालने के, बहुत बड़े सॉक्सेस नहीं डल रहे थे। ये देखिए मेरी ड्रॉल की हालत बहुत ही मेसी है, यहाँ पर बहुत ही गंदा हो रहा है। और मैं इस ड्रॉल से ही अपनी सारी चीज़ें उसमें डालूंगी जो जो इसमें आ जाए, सॉक्स वगैरह एंड ऑल। तो सब कुछ मैं इसी में अच्छे से लगाऊंगी। एंड ट्रस्ट मी गाइस, मतलब इसने ना इसके बाद मेरी लाइफ एकदम सॉर्ट कर दी। मतलब मेरे बच्चों की सॉक्सेस, मेरी सॉक्सेस, मेरी हस्बैंड की सॉक्स, इतनी सॉक्स हो जाती है ना विंटर्स में, सॉक्स ही सॉक्स हो जाती है। लेकिन वंस you organise it आपको पता चलेगा माय गॉड कि आप कितने सॉर्टेड हो चुके हो अब सीरियसली। और इसमें मैंने बाद में जो भी स्पेस लेफ्ट स्पेस बचा था उसमें मैंने अपने बच्चे के अंडरवेयर्स भी इसी में डाल दिए, तो सो that वो भी ऑर्गेनाइज रहे। मैं आगे जाके एक और ऐसा organiser मंगवाने वाली हूँ। सो देखिए मैंने पूरी तरीके से इसको एकदम जितना हो सकता था मैं यूटिलाइज़ कर सकती थी, मैंने उतना यूटिलाइज़ यहाँ पर इसको करा है। और पूरा मैंने इसे फिल कर दिया है with all the underwears and the socks वगैरह से पूरा मैं इसे ऑर्गेनाइज़ कर लूँगी। और इसको मैं सेम जगह प्लेस कर लूँगी अपने ड्रॉल में। और ड्रॉर में लगने के बाद बहुत ही ज़्यादा क्लीन और क्लटर फ्री मुझे लुक दिख रही है, एकदम डी क्लटर हो चुका है everything here. See wow my god, मतलब इतनी बात, इतना <laughs> लेटली मुझे मेरी आंखों को सुकून मिला ना ये सब देखकर कि my God कितनी अच्छी तरीके से सब ऑर्गेनाइज हो गया है। हर एक चीज़ जो इधर उधर बिखरी पड़ी रहती थी मेरी, वो कितनी अच्छी तरीके से ऑर्गेनाइज हो चुकी है मेरी इस इस organiser से। My God, Amazon से मतलब मैंने सोचा नहीं था एक्चुअली इसने एक एक चीज़ सॉर्ट कर दी है। जो भी चीज़ मेरी इधर उधर ऐसे ऐसे पड़ी रहती थी, अब इसमें मैं डाल कर अच्छे से ऑर्गेनाइज़ कर सकती हूँ। काफ़ी अच्छा लग रहा है मेरी आंखों को ये सब देखने के बाद, सब चीज़ें सॉर्टेड लग रही है। अब मैं इस ड्रॉल में देखिए पहले कितना मैसी था और अब मैं इसमें डालूंगी अपने ये सॉक्स organiser. अब कितना ज़्यादा क्लीन लग रहा है ये ड्रॉल, my God, आप देख सकते हैं अपने आप। उसके बाद मैंने मंगवाया ये कोट कवर, बहुत ही कॉमन है गाइस, मुझे पता है हर किसी के घर में होगा, लेकिन मेरे घर में ये एक भी नहीं है। सो मैंने ये मंगवाया। सो मैं देख सकूँ इसकी क्वालिटी वगैरह सी। इसके यहाँ ऐसे हुक दिया हुआ है ताकि हम हैंगर को यहाँ से निकाल सकें। और इसमें एक चेन भी दी गई है। और इसमें अब मैं ब्लेज़र रखने वाली हूँ, ब्लेज़र रख के आपको दिखाती हूँ। इसमें यार आप दो ब्लेज़र या एक ब्लेज़र या तीन ब्लेज़र, कितने भी ब्लेज़र रख सकते हो, अगर पतले पतले से तो आराम से इसमें आ जाएंगे। और बहुत सही है, मतलब कि लाइक कि अब बहुत ऑर्गेनाइज लगता है, बहुत अच्छी तरीके से ऑर्गेनाइज लगता है ये अगर लगाने के बाद। और ऊपर से ना आ, मतलब कीड़े वगैरह से भी, जैसे मेरे घर में तो जैसे कपड़े काटने वाले कीड़े भी घूम रहे हैं इधर उधर, तो उससे भी सेफ़ हो जाता है काफ़ी तरीके से। और ये मुझे मिला है 169 में, my God 169 में ये कवर, कोट कवर बहुत ही यूज़फुल है। अब मैं यहाँ पर इसकी चेन लगाने की कोशिश कर रही हूँ, चेन लगाने की कोशिश कर रही हूँ और अब इसकी चेन लग चुकी है, देखिए।
सो, बहुत ही कॉमन है बट मैंने बहुत लेट मंगवाया है वन सिक्सटी नाइन में यार ले लो कोई इसमें नुकसान नहीं है। इसके बाद मैंने ये मंगवाया है ये शर्ट organiser जो शर्ट वगैरह रखने के लिए होता है लेकिन यार कुछ भी रख लीजिए आप इसमें चाहे शर्ट रख लो टी शर्ट रख लो या कोई भी रैंडम टॉप वगैरह भी रख सकते हो। मैंने पर्टिकुलरली शर्ट वगैरह रखने के लिए नहीं मंगवाया मैं ऐसे ही अपने कबर्ड में मेरी टी शर्ट वगैरह पड़ी रहती है तो उसको अच्छे से ये ऑर्गेनाइज़ कर लेता है। मतलब अगर कपड़े फैलेंगे भी ना तो इसी के अंदर फैलेंगे बाहर नहीं आएंगे इससे। सो बहुत सही लगा मुझे ये। तो ऐसे मैंने ना दो मंगवाए इस ये शर्ट organiser अमेज़ोन से। तो दोनों में ये इस तरीके के गत्ते दिए हुए हैं, गत्ते ऐसा ऐसा लगा लो तो ना ये बिल्कुल एकदम सही अपनी शेप ले लेगा, शेप ले लेगा अच्छे से। और इसको अपने कबर्ड में रखो, जैसे कि अभी मैं रखने वाली हूँ। इसके बाद ये देखो कि मैंने ये कबर्ड में अब रख लिया है, इस अलमीरा में मेरी छोटी सी अलमीरा है, इसके अंदर मैंने रख लिया है। और अब मैं इसमें अपने टॉप ही डालने वाली हूँ, अपनी जो रैंडम टॉप्स वगैरह होते हैं जो घर वगैरह में पहन लेते हो, या अपनी वुलन भी डाल सकते हो, जो नॉर्मल आप वुलन वगैरह यूज़ कर रहे हो उसको भी आप इसमें डाल सकते हो आराम से। कुछ फैलेगा इसी के अंदर फैलेगा, बाहर तो आने नहीं वाला। और यार ऑर्गेनाइज भी लगता है। अगर आप इससे मेरी नीचे वाली ड्रॉल देखो तो काफ़ी मैसी सी लग रही है ऊपर वाली भी, लेकिन कम से कम इसमें कपड़े ऑर्गेनाइज रह रहे हैं। हर वक्त हम बहुत अच्छे से रख नहीं सकते कपड़ों को, वो फैल ही जाते हैं, लेकिन जब हम इसमें रखते हैं तो इसी के अंदर ही होगा जो भी होगा, और आराम से इससे और दिख भी रहा है। मतलब सबसे बड़ी बात है कि आपको आगे से दिख रहा है कि आपके पास कौन-कौन से टॉप है। लाइक बास्केट्स में ना कई बार हाइड हो जाता है आगे का स्पेस, सो हम देख नहीं पाते कि हमारे अलमीरा में क्या है इस बास्केट में या उस बास्केट में। तो बास्केट है एक्चुअली इतना आइडियल नहीं है स्टोरेज के लिए। इस तरीके की चीज़ें जिसमें आगे से आप देख सको कि कौन से टॉप है, वो बड़ा यूज़फुल है।
Thank you so much for watching my video. और अगर आपको ये वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ लाइक करके जाइएगा और सब्सक्राइब करके जाइएगा। Bye bye.